नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, सभी एक दिवसीय परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए जो टॉपिक वाइज एक टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी उसके दो हफ्ते पूरे हो गए। इन दो हफ्तों में कुल मिला के आपने बारह टेस्ट दिए। आज आपका तेरहवां टेस्ट था और ये इतिहास विषय का तीसरा टेस्ट था। दोस्तों, जिस प्रकार से इस टेस्ट को आप सबका प्यार मिला, इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और आज हम इस तेरहवें टेस्ट का और इतिहास के तीसरे टेस्ट का पूरी व्याख्या करेंगे। और इससे पहले मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, यदि आप किसी ऐसे पॉलिटी प्लेलिस्ट की खोज में हैं जहाँ पे आपको प्री और मेंस को ध्यान में रखते हुए पढ़ाया गया है, तो आप ज़्यादा इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे ReEducation IAS academy पर वीरेश सर के द्वारा पूरी संविधान एवं राज्य व्यवस्था लगभग पचपन वीडियो में पढ़ा दी गई है, जो मेंस को भी ध्यान में रखते हुए पढ़ाया गया है। इससे आप अच्छे से उत्तर लिखने के लिए के लिए आपके पास काफ़ी मैटर मिल जाएगा। तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और पूरा संविधान एवं राज्य व्यवस्था लगभग 25 घंटे में देख के कवर कीजिए और साथ साथ आपको मिलेगा वहाँ पे एक पीडीएफ नोट्स जो आपकी पढ़ाई में काफ़ी मदद करेगा। तो चलिए अपना हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही रूप से सुमेलित, यहाँ सुमेलित होना चाहिए था, सुमेलित नहीं है। ठीक है, दीवाने मुक्तराज, ठीक है, दीवाने मुक्तराज या अलाउद्दीन खिलजी का राजस्व विभाग था। ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका सही है, दीवाने मुस्तखराज ये अलाउद्दीन खिलजी का राजस्व विभाग था। दीवाने अमीर कोही ये मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक का ये कृषि विभाग था। उसने कृषि में सुधार लाने के लिए दीवाने अमीर कोही की स्थापना की थी। दीवाने खैरात, ठीक है, दीवाने खैरात, दीवाने बंदगान, ये सब फिरोज तुगलक, मोहम्मद फिरोज तुगलक ने शुरू की थी, किया था। ठीक है, ये भी आपका सही है। दीवाने रियासत, ठीक है, दीवाने रियासत जो है ये अलाउद्दीन खिलजी का बाजार नियंत्रण विभाग है। मैंने आपको बताया था ना कि उसने बाजार पे नियंत्रण लाने के लिए काफ़ी प्रयास किया था। ठीक है, और यहाँ तक कि जो कम तौलता था उसके सिर से मांस काटने का भी निर्देश दिया था। ठीक है, तो ये आपका चौथा ऑप्शन आपका गलत है। दीवाने रियासत अलाउद्दीन खिलजी का बाजार नियंत्रण विभाग है। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही रूप से सुमेलित नहीं है। दीवाने बंदगान, ठीक है, दीवाने बंदगान किसका है? दीवाने फिरोज शाह तुगलक का। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक का, ये आपका सही है। दीवाने अर्ज, ठीक है, दीवाने अर्ज ये किसका है? दीवाने अर्ज एक सैनिक विभाग है बलबन का। ठीक है, दीवाने अर्ज एक सैनिक विभाग है बलबन का, ये भी आपका सही है। दीवाने अमीर कोही, दीवाने अमीर कोही इनका नहीं है, मोहम्मद बिन तुगलक का, अलाउद्दीन खिलजी का। आ, आपका अभी इससे पहले आपने पढ़ा दीवाने रियासत, दीवाने मुस्तखराज, ये दोनों जो थे रावत बाजार नियंत्रण और राजस्व विभाग, ये दोनों अलाउद्दीन खिलजी के थे। दीवाने अमीर कोही जो है वो मोहम्मद मोहम्मद बिन बिन तुगलक का कृषि विभाग था। और दीवाने इस्तिहाक ये फिरोज तुगलक का है, ठीक है। दीवाने इस्तिहाक क्या है? ये फिरोज तुगलक का पेंशन विभाग है, ठीक। तो ये आपका तीसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही रूप से सुमेलित नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही रूप से, दीवाने अर्ज, दीवाने अर्ज यह सेना विभाग से संबंधित है, ठीक है। दीवाने अर्ज किससे संबंधित है? सेना विभाग से, बलबन का, ठीक है, ये बलबन का सेना विभाग था। दीवाने इस्तिहाक, ठीक है, दीवाने इस्तिहाक ये क्या है? ये पेंशन विभाग है, दान विभाग नहीं, ये ऑप्शन आपका गलत है, ठीक है, ये पेंशन विभाग है दीवाने इस्तिहाक, ठीक है। अगला दियान, दीवान ए रिसालात, ठीक है, दीवान ए रिसालात ये धार्मिक मुद्दों से संबंधित है, ठीक है, ये धार्मिक मुद्दों से संबंधित, ये सही है। दीवान इंसा सरकारी पत्र व्यवहार से संबंधित है। दीवान वजारत या वित्तीय मामलों से संबंधित है, तो इसमें गलत है। दीवान इस्तिहाक ये पेंशन विभाग है, ठीक है, दीवान अर्ज सेना विभाग है, तो इस प्रकार दूसरा ऑप्शन आपका गलत है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भूमि उत्पाद पर लगाने वाले कर को इंगित नहीं करता है? ठीक है, ये खुम्स, खुम्स क्या है? ये जमीन पर लगने वाला कर नहीं है, ये लूट के धन से संबंधित है, ठीक है, ये जो लूट लूटा हुआ धन होता था उससे संबंधित है। बाकी जो खराज है, ठीक है, खराज गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर था, ठीक है, और उर्स जो था मुसलमानों से लिया जाने वाला कर था। मुक्तई भी जमीन पर लगने वाला एक कर है, ठीक है, जमीन पर लगने वाला एक कर है। दो कर और हैं, एक है जकात, एक है जजिया। मुसलमानों पर जो धार्मिक कर लगता था वह होता था जकात, जकात, ये होता था मुसलमानों पर धार्मिक कर। जो गैर मुसलमानों पर लगता था, मुसलमान को छोड़ने के बाद, उसे कहा जाता था जजिया, ठीक है, जजिया गैर मुसलमानों पे लगता था, ठीक है। आप कमेंट में आंसर दीजिएगा कि कौन सा ऐसा सुल्तान था जिसने ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाया था, ठीक है, उसका उत्तर आप कमेंट में दीजिएगा। और उन सभी मित्रों से जो आज हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनसे निवेदन है कि वे सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाके टेस्ट दिया करें। टेस्ट देने के बाद आपको तुरंत वीडियो सोल्यूशन मिल जाया करेगा। आप उस वीडियो को देखकर जो भी वहाँ पे कमियाँ रह गई हों आपसे आप उसको दूर करिए, ठीक है। टेलीग्राम पे पहला ऐसा चैनल है जो टेस्ट भी कराता है और आपको तुरंत वीडियो सोल्यूशन भी देता है। अभी तक कोई भी चैनल ऐसा नहीं करता। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी है चौधरी, ठीक है, देखिए कौन है? चौधरी। यदि आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके आप वहाँ जुड़ सकते हैं। रोजाना शाम चार बजे आप टेस्ट दे सकते हैं। सर्व कर लगाया जाता था, सर्व क्या था? सिंचाई कर, ठीक। सर्व क्या है? एक सिंचाई कर। ये किसने लगाया था? ये फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। क्यों? क्योंकि उसने पांच बहुत बड़ी बड़ी नदियों नहरों का व्यवस्था की थी सिंचाई के लिए, उसने साधन दिए थे, तो इसलिए उसने सिंचाई कर लगाया था, ठीक है।
ब्राह्मणों पर या गैर मुसल गैर मुसलमानों पर लगता था जजिया कर, और एक मुसलमान शासक ऐसा है जिसने ब्राह्मणों पर लगाया, आप उसका नाम कमेंट में जरूर बताइए, ये प्रश्न मैंने आपसे पूछा है, ठीक है। अगला प्रश्न है, जवाबित का संबंध किससे है? जवाबित का संबंध राज्य कानून से, ठीक है। जवाबित का संबंध किससे होता है? राज्य कानून से। सल्तनत काल में फवाजिल का अर्थ है, फवाजिल का अर्थ होता है इक्तेदार, जो इक्तेदार होते थे। इक्ता प्रथा किसने शुरू की थी? इल्तुतमिश ने, ठीक है, याद रखना सब कुछ, ठीक है। तुर्कान चहलगानी किसने शुरू की थी? इल्तुतमिश ने। कुतुब मीनार को पूरा पूरा किसने कराया था? ठीक है, शुरू किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, पूरा किसने? इल्तुतमिश ने कराया था। अगर पूछे कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल किसने? फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया था, क्योंकि चौथी मंजिल में क्षतिग्रस्त हो गई तो इसने चौथी पांचवी दोनों बनवा दिया था। ये सब साथ साथ अब याद करते चलिए, ठीक है, केवल टेस्ट देने से नहीं काम चलेगा, आई का ऑप्शन जाने उससे संबंधित सभी चीज़ आप जानते रहिए। तो इक्तेदारों द्वारा सरकारी खजाने में जमा की जाने वाले अतिरिक्त राशि, जो इक्तेदार होते थे वो क्या इक्ते की इक्ते के प्रधान होते थे, जो वे खजाने में धन जमा करते थे या उससे ज़्यादा भी ला के जमा कर देते थे तो उसी को कहा जाता था फवाजिल। जैसे आज के फाजिल, ये हमारे जो जितना दिए उससे ज़्यादा फाजिल है, तो उसी, उसी को उसमें क्या कहा जाता था? कहते नहीं लिया दस रुपया आपके हमारा कर्ज रहा, हम आपका दे दिए, वो एक रुपया ही फाजिल दे देते थे। उस समय उसे वही क्या था, फवाजिल उस समय कहते हैं, ठीक है, जो चीज़ ज़्यादा मात्रा में दी जाए। अगला प्रश्न है, सल्तनत काल में कौन सी दो प्रमुख मुद्राओं का प्रचलन था? सल्तनत काल में दो प्रमुख मुद्राएं थी, एक था आपका जीतल, एक था आपका टंका, ठीक है। एक था आपका क्या, जीतल, दूसरा आपका था टंका। टंका क्या होता था? टंका हमारा क्या होता था, चांदी का होता था, ठीक है। टंका हमारा किसका होता था? चांदी का होता था। और जो हमारा तांबे का होता था, जीतल होता था। इसको चलाया किसने था सबसे पहले? इल्तुतमिश ने, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए शुद्ध अरबी सिक्के किसने चलाए थे, तो आप कहेंगे इल्तुतमिश। और सिक्के क्या थे? टंका और जीतल। चांदी जो था वो टंका था, जीतल जो था वो तांबा था, ठीक है। अगला प्रश्न इसका उत्तर हो जाएगा पांचवा, जीतल और टंका दोनों। किसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ? ठीक है, ये किसका था? अलाउद्दीन मसूद शाह, ठीक है। अलाउद्दीन मसूद शाह किसके सिक्के पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ? तो अलाउद्दीन मसूद शाह के, ठीक है, सिक्के पर। अगला, अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया? अलाई दरवाजा का निर्माण कराया था अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने कुतुब मीनार के बगल में दिल्ली में ही अलाई दरवाजा का निर्माण करवाया था, ठीक है। और अलाउद्दीन ने, अलाउद्दीन से संबंधित और क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें याद रखनी चाहिए? और उसने सबसे पहले सैनिक व्यवस्था, क्या नाम है, अस्थायी सैनिक व्यवस्था, उनको नगद वेतन, घोड़े दागने की प्रथा, ठीक है, सैनिकों को हुलिया रखने की, हुलिया बनाने की, मतलब जो उनकी हुलिया होती थी उसको सही ढंग से लिखने के लिए। और उसने क्या किया, जो अलाउद्दीन खिलजी ने जो कृषि पे कर था वो एक बटा दो कर दिया, उसने घरों पे कर लगाया, ठीक है, उसने दुधारू पशुओं पे कर लगाया, उसने बाजार नियंत्रण प्रणाली की स्थापना की, ठीक है, वो अपने आप को सिकंदर सानी कहता था। अब ये सब जितनी चीज़ें अब तक टेस्ट में हो चुकी हैं, आप उन सबको यहाँ पे ला के जिस जो क्वेश्चन जिससे मिलता जुलता है आप उससे मिलाया के, जैसे बलबन ने रक्त और लौह की अपनी नीति अपनाई थी, ठीक है, बलबन को उलूग खां की उपाधि दी गई थी, ठीक है, बलबन ने आ, क्या नाम है पैबोस नामक एक प्रथा शुरू की थी, सिजदा और पैबोस करना। तो जितने भी ऐसे चीज़ें मिले आपको किसी से मिलती जुलती, वो सब याद रखा करिए, ठीक है। इससे क्या होगा, धीरे धीरे आपको सब कुछ याद हो जाए। जैसे इल्तुतमिश को अगर हम देखें, इल्तुतमिश ने क्या किया था, उसने इक्तादारी प्रथा शुरू की थी, तुर्का ने चहलगानी शुरू की थी, कुतुब मीनार का निर्माण पूरा कराया था, ठीक है, उसने शुद्ध अरबी सिक्के चलवाए थे, ठीक। तो इस तरह आप सबको बराबर रिवाइज करते चलिए, आपको सब कुछ याद रहेगा, ठीक है। और फिरोज तुगलक के बारे में उसने नहर प्रणाली, उसने क्या किया था, नहर प्रणाली उसने तीन सौ से ज़्यादा क्या नाम है नगर बसाए थे, ठीक है। उसने क्या नाम है एक रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी, ठीक है, फिरोज तुगलक ने। तो ऐसे जितने भी फिरोज तुगलक से संबंधित चीज़ें हों, आप एक जगह उसको लिख के आप याद कर लीजिए, आपको उससे संबंधित सभी चीज़ें याद रहेंगी। फिरोज तुगलक के समय में सबसे ज़्यादा गुलाम थे, उसने महिलाओं के लिए भी व्यवस्था की थी, ठीक है, खैरात अस्पताल भी खोले थे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? अजमेर कुवल अल इस्लाम मस्जिद, ठीक है, ये गलत है, ठीक है, अजमेर में नहीं, ये दिल्ली में है, ठीक है। अज ये बनवाया था किसने, आ, किसी कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था, ठीक है। कुवल अल इस्लाम मस्जिद बनवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। बनवाया कहाँ था इसको? इसको बनवाया था इसने दिल्ली में। अजमेर में उसने क्या बनवाया था? ढाई दिन का झोपड़ा, ठीक है। और कुतुबुद्दीन ऐबक था जो पोलो खेलते हुए गिरा और मर गया था, ठीक है, बाद में दबा हुई लेकिन मर गया। जौनपुर में अटाला मस्जिद है, ठीक है, सही है। मालवा में जहाज महल है, ये सही। गुलबर्गा में जामा मस्जिद है, ये भी आपका सही है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, चित्तौड़ की कीर्ति स्तंभ किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था, ठीक है। चित्तौड़ का जो कीर्ति स्तंभ है वो राणा कुंभा के शासनकाल में निर्मित हुआ था, ठीक है, राणा कुंभा के शासनकाल में ये निर्मित हुआ था, तो हमारा पहला ऑप्शन ही सही हो जाएगा। और बाकी राणा रतन सिंह कौन थे, ठीक है, राणा रतन सिंह के बारे में आप जानिए कि जो आपने सुना होगा एक कहानी रानी पद्मावती के। रानी पद्मावती के पति थे राणा रतन सिंह। मलिक मोहम्मद मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत में इनकी व्याख्या की है, ठीक है। तो राणा रतन सिंह का किससे संबंध है? रानी पद्मावती से। और राणा रतन सिंह की हत्या किसने की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप एक दूसरे से कोरिलेट करते चलिए, ठीक है। जिस तरह से आप जितना कोरिलेट करते जाएंगे इतिहास आपको याद होता चला जाएगा, ठीक है। अगला क्या है? निम्नलिखित में से कौन विकल्प सुमेलित नहीं है, ठीक है। मेहराब की निचली सतह पर कमल कली की झालर खिलजी वंश में, ये आपका सही है, ठीक है। ये ऑप्शन आपका क्या है? सही है। अष्टभुजी मकबरों का उदय तुगलक वंश में हुआ था, ठीक है। अष्टभुजी आठ भुजा वाले मकबरों का उदय तुगलक वंश में हुआ था, ये सही है आपका। स्तंभों में बोधी गोई का प्रयोग, ठीक है, बोधी गोई का प्रयोग विजयनगर में शुरू हुआ था, ये भी सही है। झुकी हुई दीवारों के साथ विशाल मुख्य द्वार, ये गुलाम वंश में नहीं, ये सरकी वंश का, ठीक है, ये गलत है आपका, ठीक है, ये सरकी वंश का है, बाकी सबका सब क्या है? सही है, ठीक है। इस प्रश्न को आप एक बार और देख लीजिएगा। किताबुल हिंद रचना के प्रसिद्ध लेखक का नाम है, ठीक है, किताबुल हिंद किसने लिखा था? ये लिखा था अलबरूनी ने, ठीक है, अली बरूनी ने। आप कमेंट करके बताइए कि फिरदौसी की जो विख्यात किताब उसका नाम क्या है, ठीक है, फिरदौसी की किताब का नाम आप बताइएगा, ठीक है, क्योंकि अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी, फारूकी ये सब किसके दरबार में रहते थे, आप ये भी कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से किसने दिल्ली के सात सुल्तानों का शासनकाल देखा? तो ये देखा था अमीर खुसरो ने भी और शेख निजामुद्दीन औलिया ने भी, इन दोनों ने सात सात सुल्तानों का शासनकाल देखा है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि नई फारसी काव्य शैली सबक हिंदी अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता कौन है? ये है अमीर खुसरो, ठीक है। इसके जन्मदाता कौन है हमारे? अमीर खुसरो, ठीक है। अगला प्रश्न है, बाकी अलबरूनी के बारे में हमने आपको बता दिया, ठीक है। और अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राजपूत राजा संगीत का एक पुस्तक लेखक के रूप में जाना जाता है? तो संगीत का एक पुस्तक लेखक कौन था? राणा कुंभा, ठीक है, राणा कुंभा ने लिखा था संगीत का पुस्तक। राणा कुंभा ने किस क्या बनवाया था? कीर्ति स्तंभ। और कीर्ति स्तंभ इसने जो बनवाया था वो किससे विजय पर? महमूद खिलजी को हराने के बाद इसने क्या नाम है, कीर्ति स्तंभ की स्थापना की थी राणा कुंभा ने, ठीक है, राणा कुंभा ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। निम्न भाषाओं में किस भाषा को दिल्ली सुल्तानों का संरक्षण था? ये लोग फारसी भाषा का संरक्षण करते थे, ठीक है। दिल्ली के सुल्तान जितने सब फारसी भाषा के संरक्षण दिए थे। निम्न यात्रियों में से पधारने का सही अनुक्रम क्या है? ये जो यात्री आए थे उनके सही अनुक्रम क्या है इंडिया में आने का? तो पहला क्या है? सबसे पहले आया था अलबरूनी, ठीक है। फिर उसके बाद आया था इब्न बतूता आया था, ठीक है। फिर ट्रेवरनियर, फिर मनुची, ठीक है। इब्न अलबरूनी आया था एक हज़ार ईस्वी में, ठीक है। अलबरूनी आया था एक हज़ार ईस्वी में महमूद गजनवी के साथ, ठीक है। अब उस क्वेश्चन का आपका आइडिया लग गया होगा जो हमने डिस्क्रिप्शन में लिखने के लिए आप पूछे थे आपसे कि अलबरूनी, फिरदौसी, फारूकी, उतबी किसके शासनकाल में आए थे, तो आप उसे कमेंट करके बताइएगा, लेकिन आइडिया आपको मिल गया होगा। तो अलबरूनी के एक हज़ार ईस्वी में आया था, किसके शासनकाल में? महमूद गजनवी के शासन। इब्न बतूता मोरक्को का निवासी था, ठीक है। ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। मोहम्मद बिन तुगलक को वही जिसको रक्त पिपासु भी कहा जाता था, ठीक है। उसकी सनक भरी भरी योजनाएं थे, उसने सांकेतिक मुद्रा शुरू की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है। तो ये सब का मोहम्मद बिन तुगलक का था। तो इब्न बतूता उनके शासनकाल में आया था, ठीक है। और ट्रेवनियर जो था फ्रांसीसी यात्री था, ठीक है, यह शाहजहां के शासनकाल में आया था। ट्रेवनियर किसके शासनकाल में आया था? शाहजहां के शासनकाल में। और मनुची जो था, ठीक है, ये वेनिस का था, ठीक है, एशिया माइनर के साथ रास्ते यात्रा करते हुए भारत पहुंचा था ये। ये शाहजादा दारा शिकोह की सेवा के लिए आया था ये, ठीक है। ये तोपची था उनका, ठीक है। मनुची क्या था? दारा शिकोह का तोपची था। तो इस प्रकार आपका ये तीसरा ऑप्शन आपका सही हो गया, ठीक है। अलबरूनी, इब्न बतूता, ट्रेवनियर और मनुची, ठीक है। दस्तार बंदान कौन कहलाते थे, ठीक है। दस्तार बंदान ये कौन थे? उलेमा थे, ठीक है। ये आपके कौन होते थे? उलेमा होते थे, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से इस प्रथा की शुरुआत राजपूतों के सर्वे में हुई, नहीं समय में हुई कहना चाहिए था, ठीक है, गलत लिख दिया गया है। निम्नलिखित में से किस प्रथा की शुरुआत राजपूतों के समय में हुई? तो राजपूतों के समय में सबसे विख्यात प्रथा थी जौहर प्रथा, जिसमें क्या होता था, जब ऐसा लगता था कि हमारा राज्य मतलब हमारा जो राजा युद्ध पे गया वो हार जाएगा, ठीक है, और दूसरी देश की सेना, दूसरे राज्य की सेना आके हमारे धन दौलत लूटेगी, ठीक है, हमको उठा ले जाएगी, ठीक है, हमारी हत्या कर देगी। इन सब से बचने के लिए और अपनी जो मर्यादा थी, अपना अपना जो डिग्निटी थी उसको बचाए रखने के लिए जौहर प्रथा होती थी। इसमें सभी के सब एक बड़े कुंड में जहाँ पे लकड़ी जलाई जाती थी और उसी में जाके पूरे गहने पहने हुए जाके उसी में कूद जाते थे, अपनी प्राण की आहुति दे देते थे। ऐसा तब होता था जब उनको ये लगता था कि अब हमारे सभी सैनिक हार रहे, हमारा राजा, हमारा हमारा राज्य हार रहा युद्ध में, तब ये जौहर प्रथा अपनाई जाती थी, ठीक है। और जौहर प्रथा का उपयोग किसने किया था? रानी पद्मावती ने भी किया था। निम्नलिखित में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? बहादुर शाह गुजरात, ठीक है, ये कह रहा बहादुर शाह गुजरात, ये आपका सही है। चांद बीबी अवध, ये आपका क्या है?
गलत है, ठीक है। चांद बीबी अवध की नहीं थी, ये अहमद नगर की थी, ठीक है, ये अहमदनगर की थी। और रजिया सुल्तान दिल्ली और बाज बहादुर मालवा की थी, ठीक है, ये ऑप्शन हो तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में भारतीय कृषक खेती नहीं करते थे, ये उसमें मक्का की खेती नहीं करते थे, ठीक है, उसमें मक्का की खेती नहीं करते थे। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित मध्यकालीन विद्वानों में से कौन जैन धर्म का अनुयायी था? जैन धर्म का अनुयायी जो था हेमचंद्र सूरी था, ठीक है, हेमचंद्र सूरी क्या था? जैन धर्म का अनुयायी था, ठीक है। इस प्रकार आज जो आप लोगों ने टेस्ट दिया था उसके सभी प्रश्नों की व्याख्या हो गई, और कुछ प्रश्नों को मैंने बहुत डिटेल में नहीं बताया क्योंकि ये प्रश्न पहले की वीडियो में बहुत डिटेल बताए जा चुके थे। हमने अच्छे से पढ़ लिया है मोहम्मद बिन कासिम के बारे में, गजनवी के बारे में हमने अच्छे से डिस्क्रिप्शन दिया, गोरी के बारे में, ऐबक के बारे में, इल्तुतमिश के बारे में, ठीक है, रजिया सुल्तान, बलबन, ठीक है। उसके बाद क्या नाम, बलबन के बाद जब गुलाम वंश खत्म होता है उसके बाद कोई बहुत अच्छा राजा नहीं था, तो गुलाम वंश के बाद जब खिलजी वंश आया, खिलजी के बाद तुगलक वंश आया, फिर क्या नाम है लोधी वंश आया, लोधी वंश के पहले एक वंश और था, तो सबके बारे में हमने पढ़ा। अब उनका क्या नाम है, कैसे वो राज चलाते थे, उसके बारे में हमने पढ़ लिया। तो इस प्रकार से हमारे सभी प्रश्न हो गए। और अब आप लोग का अगला टेस्ट होगा जो सूफी आंदोलन, जो भक्ति आंदोलन हुए थे उसके बारे में, तो आप उसको तैयार करके आइएगा, ठीक है, अगले सोमवार को होगा। और बाकी जो टेस्ट है वो मंगलवार बुधवार से लेकर शनिवार तक होता रहेगा। और आप लोगों को फिर से बताना चाहूँगा कि यदि संविधान एवं राज्य व्यवस्था का उत्तर लिखने में आपको दिक्कत हो रही है, आप ऐसे प्लेलिस्ट की तैयारी को खोज रहे हैं जो प्री और मेंस दोनों को ध्यान में रखते हुए बनाई गई हो, तो आप ReEducation IAS academy पे आइए, वहाँ पूरी प्लेलिस्ट बन के तैयार है, पढ़ाया जा चुका है और आपको पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएगा। अपनी पढ़ाई को आप एक नई दिशा दीजिए। इसी के साथ आपको बताएंगे कि यहाँ पे हम लोग आ, लोगों ने क्या नाम है अर्थव्यवस्था भी पढ़ानी शुरू कर दी है वीरेश सर के द्वारा, और अभी शुरुआत से पढ़ाई जा रही है, बहुत ज़्यादा चार छः वीडियोस में हुए हैं, तो आप उसको भी देखिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरों लोग को बताइए, शेयर कीजिए, जो हो आप कमेंट कीजिए, ठीक है। और इसी प्रकार उत्साहवर्धन करते रहिए। चलते हैं अब अब कल आप लोगों के लिए एक दूसरा वीडियो लेके आएंगे। जय हिंद, जय भारत।